Hello class, in the previous lectures we have discussed about the Gram Sabha, अब राइट। अब देखेंगे हमने क्या देखा है, एक ग्राम सभा देखी है, एक असेंबली देखी है, ठीक है, जिसके अंदर हमने किन किन लोगों को इंक्लूड किया है, all the villagers who have achieved the age of 18 years, ठीक है। अब 18 ईयर्स के जो भी मेल हैं, फीमेल हैं, जिन्हों के भी एज 18 प्लस हो चुकी है, उनको किसके अंदर इंक्लूड किया जा चुका है, ग्राम सभा का इंक्लूड किया जा सका है। अब देखेंगे बेटा जो ग्राम सभा डिस्कस की थी उसके फंक्शंस क्या-क्या हैं, ठीक है। So if you are talking about the functions of Gram Sabha, you will see that it elects the representatives of the Gram Panchayat. अब देखो बेटा कि जितने भी लोग हैं, यानी कि एक एडल्ट हैं, एक गांव के अंदर रहने वाले, एक विलेज के अंदर रहने वाले, वो अपने ही बीच में से क्या करेंगे, अब कुछ लोगों को इलेक्ट करेंगे और उनको कहाँ पर भेजेंगे बेटा, ग्राम पंचायत के अंदर, ठीक है। चलो discussions of the important issues. अब देखो क्योंकि हम बात कर रहे हैं बेटा उन सारे लोगों की जो क्या हो चुके हैं, एडल्ट हो चुके हैं, it means they are import, they are gonna discuss about the important issues of the village. अब देखो इस इंपॉर्टेंट इश्यू के अंदर क्या क्या आ सकता है, we can say the building of the schools, ठीक है, स्कूल्स को किस तरीके से बनाया जाएगा, ठीक है, रोड्स कैसी होनी चाहिए हमारी विलेज के अंदर, ठीक है। और अगर बात करें बेटा इन विलेजेस के साथ हमारी विलेज के अंदर सैनिटेशन कैसा होगा, साफ़ सफाई कैसी होगी, ड्रेनेज कैसा साफ़ रहेगा, तो ये सारे जितने भी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है ना, वो किसके अंदर किए जा रहे हैं, वो किए जा रहे हैं बेटा आपके ग्राम सभा के अंदर, ठीक है। And passes the annual budget. अब देखो एक नया ब-, एक टर्म आई है एनुअल बजट। एक ऐसी अगर हम बात करें तो क्या होता है कि जो भी गवर्नमेंट की बॉडीज़ होती हैं ये क्या करती हैं बच्चा, ये अपने साल भर का जितना भी टोटल एक्सपेंस है और जितनी उनकी टोटल अर्निंग है, यानी कि वो क्या करेंगी, अपने इनकम और एक्सपेंस को पहले ही डिटरमाइन कर लेती हैं कि हम इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर इतना एक्सपेंस करेंगे, इतना खर्च करेंगे और इस जगह से हमको इतनी अर्निंग होने वाली है, ठीक है। तो वो हो गया आपका बजट, ठीक है। अब हमने क्या देखा, it passes the annual budget. अब यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा, इस एनुअल बजट को कौन पास करवा रहा है, ग्राम सभा करवा रही है, ठीक है। And reviews the work of the Gram Panchayat. अब अगर बात करेंगे बेटा ग्राम पंचायत का जो वर्क हो रहा है, ठीक है, क्योंकि इन्हीं लोगों से क्या बनेगी, हमारी ग्राम पंचायत बनेगी जिनको ये लोग इलेक्ट करेंगे, ठीक है। अब क्या हो रहा है बेटा, जब ग्राम पंचायत बन रही है तो उसका जो वर्क हो रहा है, ठीक है, जिन भी लोगों को इलेक्ट किया गया, आर दे वर्किंग गुड और bad, right, are they doing their job properly, ठीक है, जो भी उनको काम दिया गया है, जो भी उनकी ड्यूटी थी हमारे विलेज के लिए, क्या वो उसको अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं। तो इसको डिसाइड करने का काम किसका है कि वो लोग अच्छा काम कर रहे हैं या नहीं, ये काम है हमारी ग्राम सभा का, ठीक है। अब देखो ग्राम सभा से अब आगे चलते हैं, तब आता है हमारे सामने ग्राम पंचायत का।
तो जब तक हमने जो चैप्टर स्टार्ट किया है बेटा, जो फर्स्ट आपका लेवल देखने को मिलेगा RURAL ADMINISTRATION के अंदर, जो सबसे स्टार्ट होता है द प्राइमरी लेवल, ठीक है। तो जहाँ से भी स्टार्ट हो रहा है बेटा ये, इसको बोला जाएगा ग्राम पंचायत और द विलेज असेंबली, ठीक है। अब इसके अंदर आप देखोगे बेटा कि it is the committee of villagers consist of 7 to 30 members elected by the Gram Sabha. मैंने क्या बताया था आपको कि जो ग्राम सभा के अंदर जितने भी एडल्ट्स हैं एक विलेज के अंदर रहने वाले, वो क्या करेंगे, अपने बीच में से कुछ लोगों को इलेक्ट करेंगे, जो किसके अंदर जाएँगे बेटा, जिला ग्राम पंचायत के अंदर, ठीक है। अब देखोगे बेटा कि यहाँ पर भी आपको कई तरह का आपको सेटअप देखने को मिलेगा। कैसा सेटअप देखने को मिलेगा बेटा, जितने भी मेन इंपॉर्टेंट डिसीजंस हैं, ठीक है, उनको आगे फर्दर डिस्कस करने का, जैसे मान लो यहाँ पर तो डिस्कशन हो गया, अब इसको पास करने का काम किसका है, इस ग्राम पंचायत का है, ठीक है। अब इस ग्राम पंचायत के पास आपने देखा सेवन टू थर्टी मेंबर्स देखने को मिलते हैं। अब देखते हैं बेटा कि जब इनको इलेक्ट किया जा रहा है तो now there are places और the seats reserved for the female candidates as well as the scheduled caste and scheduled tribes also. अब देखो क्या होता है बेटा कि जो हमारा विलेज है ना, यहाँ पर हमें कई टाइप की आपको डाइवर्सिटीज़ भी देखने को मिलेगी। अब अगर हम बात करें बेटा, इसी की एक तरीके की डाइवर्सिटी है आपकी different kinds of caste and scheduled tribes. यहाँ पर क्या किया गया है, वीमेंस को भी एक पर्टिकुलर आपको सीट्स प्रोवाइड की गई हैं। अगर हम बात करेंगे तो आप अगर 30 का वन बाई थर्ड सीट्स किसके लिए रिजर्व कर दी जाएगी, वो आपकी वीमेंस के लिए कंप्लीटली रिजर्व कर दी जाएँगी, जिसके ऊपर किसी और पर्सन को इलेक्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। ऐसा ही रिजर्वेशन प्रोवाइड किया गया है बेटा शेड्यूल्ड कास्ट को और शेड्यूल्ड ट्राइब्स को, ठीक है। चलो, तो ये तो रिजर्वेशन वाला केस देख लिया हमने। अब कई बार क्या होता है बेटा कि जो विलेजेस वाला एरिया है वहाँ पर इस वन बाई थर्ड जो सीट अलॉटेड हैं, पहले से रिजर्व हैं, इनके ऊपर क्या हो रहा है बेटा, इनके ऊपर भी लोग जो हमारे वीमेंस हैं या फिर S C S T category के जो लोग हैं वो इलेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है। तो फिर कौन काम करेगा बेटा, फिर इसके लिए गवर्नमेंट वर्क करती है और फिर वो लोगों को नॉमिनेट करती है, ठीक है। नॉमिनेट का मतलब है कि वो अपने पसंद के पर्सन को इलेक्ट कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर ग्राम सभा का काम नहीं होता है उसमें, ठीक है। चलो अब हम क्या बात करेंगे बेटा, अब डिस्कस करेंगे what is the composition of a panchayat. अब पंचायत का जब वर्क चल रहा है बेटा, हमने देख लिया उसके अंदर कितने मेंबर देखने को मिले हैं, सेवन टू थर्टी और थर्टी वन के आसपास, ठीक है। अब अगर बात करें बेटा यहाँ पर आपको दो मेन पर्सन देखने को मिलेंगे, ठीक है, जिसको बोला गया है बेटा sarpanch and the second is panchayat secretary. अब देखो पंचायत सेक्रेटरी को कई जगह पर क्या बोला जा रहा है बेटा, पंचायत सेवक, राइट। अब देखो सरपंच का ही दूसरी जगह कई जगह नाम देखने को मिलता है बेटा आपको प्रधान। जैसे आप उत्तर प्रदेश वाले एरियाज के अंदर जाएंगे तब आपको ये वर्ड सरपंच ना मिलकर क्या देखने को मिलेगा, प्रधान देखने को मिलेगा। चलो अब आते हैं बेटा इन दोनों के वर्क का डिफरेंस क्या क्या है, ठीक है। अगर हम बात करें बेटा तो इसको तो इलेक्ट किया जा रहा है, यानी कि जो हमारा सरपंच होगा जो हेड करेगा हमारी ग्राम पंचायत को, उसको इलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। कई बार क्या होता है इन्हीं मेंबर्स के बीच में से इलेक्शन होगा और कुछ एरियाज़ के अंदर कुछ विलेजेस, जैसे आप बात करेंगे पंजाब की, तो वहाँ पर सरपंच का क्या हो रहा है बेटा, डायरेक्ट इलेक्शन देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसी तरीके से अगर बात करें तो panchayat secretary, so it is a permanent member. अब अगर बात करेंगे जिला पं-, ग्राम पंचायत की बेटा, तब क्या देखने को मिलेगा आपको कि ग्राम पंचायत के अंदर एक परमानेंट पर्सन अपॉइंट किया जाता है। इसका मतलब क्या है कि ये इसको हेल्प करेगा और यहाँ पर आपको इसको एक परमानेंट सैलरी मिलेगी गवर्नमेंट की तरफ से। अब अगर बात करते हैं सरपंच की, तो सरपंच को क्या देखने को मिल रहा है बेटा, सरपंच एक इलेक्टेड पर्सन है और इस बजट को जो भी यहाँ से अपॉइंट किया गया है, इसको लोकेट आपको क्या किया गया है, बनाया गया है उस बजट को, उसके सारे कामों को कौन सुपरवाइज करेगा बेटा, ये पर्सन करेगा, ठीक है। मतलब किस जगह पर आपको क्या करना है, कैसे खर्च करना है, ठीक है, और उसको हेल्प कौन करेगा, हमारा पंचायत सेक्रेटरी करेगा। तो दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है बेटा, ये एक परमानेंट एम्प्लॉय है, यानी कि he is a government job person, ठीक है, इसको एक गवर्नमेंट जॉब मिली हुई है। इसने क्या किया हुआ है, अपना एक एग्जाम फाइट किया होगा, उसके थ्रू इसने ये जॉब पाई है। और ये क्या है बेटा, एक पोस्ट है जिसको किसकी वजह से मिला है बेटा, इलेक्शन हुआ है और इसको लोगों ने इलेक्ट किया हुआ है। इसका टाइम पीरियड अराउंड देखने को मिलता है फाइव इयर्स का। चलो यहाँ तक क्लियर है सभी को। अब आता है बेटा, हमें देखना होगा कि इनको अपॉइंट कौन-कौन कर रहा है। तो हमने क्या बताया कि इसका तो इलेक्शन हो रहा है, कुछ जगह पर डायरेक्ट इलेक्शन है और कुछ जगह पर कैसा किया जा रहा है बेटा, इन मेंबर्स के बीच में से चुना जा रहा है। चलो, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा it is appointed by the deputy commissioner, यानी कि ये भी एक परमानेंट बॉडी है, एक परमानेंट पर्सन है जो किसके अंदर देखने को मिलेगा आपको, ग्राम पंचायत के अंदर। चलो, तो I hope यहाँ तक समझ में आया होगा आपको। अब डिस्कस करते हैं बेटा functions of the ग्राम पंचायत। इतने सारे लोगों की हमने प्रोसेसिंग देख ली, कितने लोगों को सीट मिलनी चाहिए, ठीक है, बट ये काम क्या कर रही है, ठीक है। हमने क्या देखा बच्चा कि ये बिल्कुल आपके रूट लेवल का, यानी कि सबसे लोअर लेवल का क्या है, गवर्नमेंट की बॉडी है। तो अब इसका काम भी कैसा होगा बेटा, देखना होगा कि जैसे आपकी गवर्नमेंट, जो हमारा विलेजेस है वहाँ पर रोड्स बनी हुई हैं या नहीं बनी हुई हैं। अगर रोड्स बनी हुई हैं वहाँ पर तो उसका मेंटेनेंस कैसे हो रहा है, मेंटेनेंस किस तरीके से होगा, और पब्लिक सर्विसेज यानी कि आपको देखने को मिलेगा कि इसका मेंटेनेंस कैसे किया जा रहा है, इसके आसपास जो शॉप्स बन रही हैं छोटी-छोटी उनका मेंटेनेंस कैसे किया जाएगा, ठीक है। Constructions of the wells and the ponds, गांव के अंदर हम लोग गए हुए होंगे बेटा, तो हमने क्या देखा है वहाँ पर जो वाटर के लिए लोग किसके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, बेसिकली वो पब्लिक सोर्सेज के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। जहाँ पर सब लोग मोस्टली क्या होते हैं, अपना अपना एक बर्तन लेकर जाते हैं और वहाँ से वाटर को लेकर आते हैं, ठीक है। तो ऐसे देखने को मिलेगा वेल्स, ये क्या होते हैं बेटा, पब्लिकली बनाए जाते हैं, बड़ा एक कुआं बनवा दिया जाता है जिसके अंदर से क्या होगा, सभी लोग अपना वाटर कैरी करते हैं। ऐसे ही तालाब बनवाए जाते हैं बेटा, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, वाटर की अवेलेबिलिटी को बनाकर रखना भी काम किसका है, हमारी ग्राम पंचायत का, ठीक है। सेकंड आता है बेटा making provision for the sanitation and the drainage. अब बात करेंगे कि विलेज के अंदर साफ सफाई कैसे रहेगी, how and who will take care of the cleanliness of the village. अब इसकी बात करेंगे बेटा तो ये आपको देखने को मिलेगा, ये भी काम किसका है, हमारी ग्राम पंचायत का, ठीक है। नालियों की साफ सफाई, उनको बनवाने का काम किसका है बेटा, ये काम है हमारी ग्राम पंचायत का। चलो अब ये बात कर रहे हैं बेटा कि जो हमने रोड्स देखी हैं उसके ऊपर स्ट्रीट लाइट्स को लगवाना, ठीक है, उनका प्रॉपर मेंटेनेंस करना और अपना एक जो विलेज है उसको क्या करना, और ज़्यादा डेवलप करना, ठीक है। Assisting, assisting the government employees. अब हम देखेंगे बेटा इसका काम क्या है कि जितने भी गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ हैं, like the patwari, the police officers, right, the chowkidars, तो ये क्या हो रहे हैं बेटा, ये गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं जिनको गवर्नमेंट एम्प्लॉय करती है, जॉब देती है, और इनका काम क्या होता है, इस ग्राम पंचायत को असिस्ट करना और उनके कामों को रिव्यू करना। चलो, and supervising the works of the patwaris and the chowkidars. अब देखो अभी हम डिस्कस करेंगे बेटा नेक्स्ट टॉपिक के अंदर that who are the patwaris. तो इसको हम यहाँ तक अभी समझ लेते हैं कि इसका काम है बेटा हमारे लैंड्स और रेवेन्यूज़ का हिसाब किताब रखना, right. Maintaining the record of the land revenues is a work of patwari, इतना याद रखना है बस अभी। तो देखो इसने पहले ये क्या करेंगे, इसको हेल्प करेंगे काम करने में, और जब इसका काम पूरा हो जाएगा तो ये देखेंगे बेटा जो ग्राम पंचायत है हमारी, that they are working good और नॉट, अच्छे से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ठीक है बेटा, तो जितने भी अभी आपने ये टॉपिक्स पढ़े हैं बेटा, ये तो क्या थे, कंपलसरी हैं। ठीक है, ये चीज़ें तो हमको याद रखनी ही पड़ेंगी। ठीक है, अब आता है बेटा कुछ आपके ऑप्शनल काम। ठीक है, कुछ ऑप्शनल फंक्शंस भी होते हैं, जैसे आप क्या देखोगे, लाइब्रेरीज को ओपन करवाना, ठीक है, फेयर्स को इंट्रोड्यूस करना, फेयर्स का मतलब मेले। ठीक है, तो अब देखोगे बेटा ये सारे काम क्या हैं, इसके लिए ग्राम पंचायत को फोर्स नहीं किया जा सकता है। अगर बात करेंगे बेटा, जैसे कि यहाँ पर कई बार क्या होता है, जो ग्राम पंचायत है, आपने खाद का नाम सुना होगा, तो उसके लिए क्या किए जा रहे हैं बेटा, basically they are using the cow dung, यानी कि गोबर जो है बेटा, उससे क्या बनाई जा रही है, खाद बनवाई जा रही है, मैन्योर बनाया जा रहा है। तो उसके लिए क्या करेंगे ये बेटा, ये करेंगे स्मॉल स्मॉल एरियाज के अंदर ये गड्ढे बनवाएंगे बेटा, जिसको बोला जाता है कंपोस्ट पिट्स। ठीक है, इसके अंदर क्या करेंगे बेटा, ये भी जो जितना भी काउ डंग है, गोबर है, वो आपका इस जगह पर क्या करेंगे, स्टोर करते जाएंगे। तो इन कंपोस्ट को बनवाना और इस कंपोस्ट को क्या करना बेटा, जो ये पिट्स बनाए गए हैं यानी कि ये गड्ढे बनवाए गए हैं, इसका लुक आफ्टर करना, इसकी देखभाल करने का काम किसका है, हमारी ग्राम पंचायत का। But that is not a compulsory function of the gram panchayat. समझ में आ गया है? तो मतलब ये काम करने हैं, बट इसके लिए हम ग-, ग्राम पंचायत को फोर्स नहीं कर सकते हैं। तो समझ में आ गया है बेटा? चलिए, thank you.